Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ मेकअप स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है। और फर्स्ट प्रोसेस है क्लिनजिंग। क्लिनजिंग मतलब क्लीन your face, जब आपको फेस को क्लीन करना होता है, कौन से प्रोडक्ट से क्लीन करना है उसके ऊपर भी मैं आगे वीडियो स्टेप बाय स्टेप बनाऊंगी। सेकेंड हमारा जो प्रोसेस होता है वो है टोनिंग। आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप क्या क्या प्रोसेस होता है बस वही बताऊंगी। तो इसमें आपको क्या करना होता है, टोनिंग में कोई अच्छा एक टोनर या फिर कोई अच्छा एक मॉइस्चराइज़र आपको आपके स्किन के ऊपर अप्लाई करना होता है, ताकि आपका जो स्किन का पीएच लेवल है, पीएच लेवल मीन्स आपके स्किन में जो आ, मतलब ऑयल या फिर आपके स्किन में जो एक्स्ट्रा वाटर है वो फेस वॉश करने पे वो निकल जाता है, ड्राई होने लगता है, पीएच बैलेंस थोड़ा ख़राब हो जाता है। तो उसको मेंटेन करने के लिए ही यूज़ किया जाता है टोनर। और दूसरा कारण होता है टोनर जो होता है वो पोर्स को मिनिमाइज़ भी करता है और डिहाइड्रेट स्किन को हाइड्रेशन भी पहुंचाता है। तो ये तो काम करता है टोनर और मिस्ट। नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो है मॉइस्चराइजिंग। मॉइस्चराइजिंग एक्चुअली क्या होता है, आपके स्किन पे अगर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, आपका स्किन अगर ऑयली भी है, फिर भी आपको एक अच्छा मॉइस्चराइज़र आपके स्किन टाइप के हिसाब से यूज़ करना होता है। अब स्किन टाइप क्या है, कौन सा मॉइस्चराइज़र कौन से स्किन के लिए अप्लाई करना है, आगे की वीडियो में ज़रूर मैं शेयर करूंगी। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन को भी क्लिक कर लीजिएगा। तो ये जो प्रोसेस मैंने ऊपर लिखा है क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग, इसे कहा जाता है C T M. C T M का फुल फॉर्म ही होता है क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग। तो ये डेली रूटीन पे भी आप यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है मेकअप के लिए ही करना हो। तो मेकअप का जो प्रोसेस स्टार्ट होता है वो प्राइमर से। यहाँ पे आपको प्राइमर क्या करता है, जो आपका फेस पे अगर ओपन पोर्स होता है, पोर्स क्या है वो भी डिटेल्स में आगे बात करेंगे। फ़िलहाल मैं स्टेप बाय स्टेप ही आपको बता रही हूँ, आप भी चाहे तो नोट करते हुए जाए। प्राइमर अप्लाई करने से हमारी जो स्किन होता है बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है, ओपन पोर्स जो होता है वो क्लोज़ हो जाते हैं और एक अच्छा बेस क्रिएट होता है। आप इसके बाद अगर फाउंडेशन या फिर कोई प्रोडक्ट अप्लाई करते हैं तो वो ईज़िली अप्लाई हो जाता है। और नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है वो है कलर करेक्टर।
तो कलर करेक्टर में ही लिखा हुआ है किसी कलर को करेक्ट करना। तो करेक्ट कब करना होता है? जब कोई प्रॉब्लम हो, जो इनकरेक्ट हो तो उसको करेक्ट करना होता है ना। तो इसीलिए स्किन पे अगर कोई पिगमेंटेशन है, स्पॉट है, डीप डार्क मार्क्स है या फिर डार्क सर्कल है या फिर बचपन में कोई स्किन पे जल गया था उसका निशान रह गया है या फिर पिंपल्स हो गया और बर्थ मार्क्स भी हो सकते हैं। ये सारे प्रॉब्लम अगर आपके स्किन पे है तो आपको उसको करेक्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। आपको अगर स्किन फ्लॉलेस दिखाना है, अपने जो प्रॉब्लम है उसको हाइड करना होगा, देन आपको अलग अलग कलर करेक्टर होता है। कलर करेक्टर में भी ऑरेंज, ग्रीन, पर्पल, येलो ये सब होता है, वो भी आगे जाके मैं आपको बताऊंगी। नेक्स्ट स्टेप है हमारा फाउंडेशन। जबकि हमारा कलर करेक्टर हो जाए तो आपके स्किन टोन यानी आपके जो स्किन का कलर है या फिर स्किन टोन है या फिर जो भी शेड आपके कलर में है, आपको उसी कलर का बेस यूज़ करना चाहिए। इससे क्या होगा, आपका स्किन फ्लॉलेस दिखेगा और आपके स्किन के जो प्रॉब्लम्स थे वो भी हाइड होके एक बेस जो होता है वो बेस क्रिएट करने में हेल्प करता है फाउंडेशन। नेक्स्ट स्टेप है कॉन्सीलर। कॉन्सीलर का काम होता है आपके जो फेस में हाई पॉइंट हो है उसको ब्राइटन करना या फिर कोई भी छोटे मोटे स्पॉट जो दिख रहे हैं अभी भी कवरेज नहीं मिला है फाउंडेशन से, वहाँ पे कवरेज देने में भी कंसीलर हेल्प करता है। कंसीलर हमेशा फाउंडेशन से एक शेड लाइट आप यूज़ कर सकते हैं ताकि जो एरियाज़ है जहाँ पे आपको हाईलाइट दिखाना है, हाईलाइट मीन पॉपअप करना है उस एरिया को, वहाँ पे आपका कंसीलर यूज़ होता है। तो ये सब हम प्रैक्टिकल में भी सीखेंगे, फ़िलहाल हम थ्योरी सीख रहे हैं। नेक्स्ट है क्रीम कंटूर। यहाँ पे मैं कंटूर वर्ड क्रीम के साथ यूज़ इसलिए कर रही हूँ क्योंकि कंटूर जो होता है वो क्रीमी होता है और पाउडर फॉर्म में भी होता है। तो इस स्टेप में हम क्रीम कंटूर यूज़ करेंगे। क्रीम कंटूर को यूज़ किया जाता है फेस पे एक शेडो क्रिएट करने के लिए। क्यों शेडो क्रिएट किया जाता है? हमारे फेस में जब भी हम फाउंडेशन लगाते हैं तो हमारे फेस में जो भी अप्स एंड डाउन एरिया होगा वो नहीं दिखता है। तो कन हमारा जो कॉन्टोर होता है वो एक टैन लुक भी देता है ताकि जो फेस में एक शेप था, वो और ज़्यादा स्कल्प्टेड और डिफाइन दिखे और फेस बहुत ज़्यादा हेवी हो, वो भी शार्प दिखे। इसी वजह से क्रीम कंटूर को किया जाता है। नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा वो है क्रीम या फिर लिक्विड ब्लश। तो सेम कंटूर भी आपका लिक्विड फॉर्म में भी हो सकता है, बट ज़्यादातर क्रीम ही यूज़ होता है। बट ब्लश लिक्विड और क्रीम दोनों ही हो सकता है। कब लिक्विड यूज़ करना है, कब क्रीम यूज़ करना है, वो भी आगे मैं सिखाऊंगी। नेक्स्ट है ब्लश क्यों अप्लाई किया जाता है। ब्लश आपके पिंक कलर से लेके ऑरेंज कलर या फिर रेड कलर के भी होते हैं। हर एक अलग अलग स्किन टोन पे इसे यूज़ करना होता है। ब्लश लगाने पे जो नेचुरल स्माइल है वो ग्लो करता है, ब्लश ही दिखता है, मतलब ब्राइट या फिर कोई भी पर्सन स्माइल ही दिखाने के लिए और और ज़्यादा एक शाइन लाने के लिए फेस में ब्लश यूज़ किया जाता है। तो नेक्स्ट है सेटिंग पाउडर। सेटिंग पाउडर बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मेकअप के अंदर। जो फाइनल टचअप होता है मेकअप में, जो आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग या फिर मेकअप को सील करने में मदद करता है, वो सेटिंग पाउडर ही करता है। एक्चुअली मेकअप को सेट करना या फिर मेकअप ट्रांसफ़र ना हो फेस से, या फिर पूरा दिन आपका वैसे ही जो आपका क्रीम बेस है, क्योंकि अभी तक हम जो भी यूज़ कर रहे थे वो लिक्विड या फिर क्रीम के ऊपर प्रोडक्ट था, तो उस पर आप हाथ टच करेंगे या फिर मोबाइल टच करेंगे तो वो निकल जाता है। ताकि ना निकले इसी वजह से ही सेटिंग पाउडर का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है ब्रॉन्ज़र और पाउडर कंटूर। ब्रॉन्ज़र और पाउडर कंटूर इसलिए लिखा है, जो पाउडर कंटूर पहले हमने लिखा था क्रीम कंटूर या फिर लिक्विड कंटूर, उसी का ही पाउडर फॉर्म होता है। पाउडर कंटूर का काम सेम है जो आपका क्रीम कंटूर का काम है। आपके फेस में एक सन किस लुक, मतलब एक टैन लुक प्रोवाइड करना, बहुत ज़्यादा इन्हेंस करना आपके cheek bone, jaw line and nose के एरिया को, ताकि वो और ज़्यादा स्कल्प्टेड दिखे और ज़्यादा इन्हेंस हो। जो स्ट्रक्चर है फेस का वो चेंज करने में हेल्प करता है। आपको जो ब्रॉन्ज़र होता है वो एक लाइट इफ़ेक्ट देता है, बट कंटूर जो है वो थोड़ा उससे ज़्यादा आपका फेस पतला दिख सकता है। तो इसका एक प्रोसेस है जो प्रैक्टिकल में आपको दिखाया जाएगा। नेक्स्ट है ब्लश। यहाँ पे मैं जो भी प्रोडक्ट अभी बताऊंगी वो पाउडर फॉर्म में ही होगा, क्योंकि जब भी आप सेटिंग पाउडर यूज़ कर देते हैं उसके बाद आपको कोई भी लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है जो ब्लश होता है वो इंस्टेंटली आपके मेकअप पे एक हेल्दी लुक प्रोवाइड करता है। जैसे जो जिस पे भी आप अप्लाई किए हो वो बहुत ज़्यादा खुश है, स्माइल कर रहा है या फिर ऐसे रेडियंट हेल्दी ग्लो प्रोवाइड करता है ब्लश। नेक्स्ट होता है हाइलाइटर। हाइलाइटर बहुत ही फेवरेट होता है जो मेकअप में एक बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। ये आपको एक नेचुरल और लुमिनस ग्लोई फिनिश प्रोवाइड करता है और एक लाइट इफ़ेक्ट भी क्रिएट करता है फेस पे, ताकि आपके ऊपर अगर कोई लाइट गिरता हो तो आपका फेस एक शाइनी लुक प्रोवाइड करे, ग्लोई लुक प्रोवाइड करे। इससे जो फोटोग्राफी होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है फ़ोटो में। तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है हाइलाइटर। इसे भी आपको अच्छे से अप्लाई करना होता है हाई पॉइंट एरिया पे। नेक्स्ट है सेटिंग स्प्रे। सेटिंग स्प्रे का काम लगभग सेटिंग पाउडर जैसा ही होता है, बट सेटिंग स्प्रे जो है वो लिक्विड या फिर वाटरी फॉर्म में होता है। इसका काम होता है आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग करना, फ्लॉलेस बनाना, या फिर आपके स्किन पे जो भी मेकअप ज़्यादा पाउडरी लग रहा है, ओवर हो गया है, उसको मेल्ट करना आपके स्किन में, ताकि स्किन बहुत ज़्यादा नेचुरल दिखे। नेक्स्ट मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप लिखते जा रही हूँ। नेक्स्ट होगा आईब्रो। आईब्रो को और ज़्यादा डिफाइन और इन्हेंस करना होता है। ये सारे प्रोसेस जब मैं प्रैक्टिकल दिखाऊंगी आपको समझ आएगा और इसका भी अलग से थियोरी नॉलेज भी होता है। नेक्स्ट है आई मेकअप। मैं यहाँ पे आई मेकअप का बस स्टेप लिख रही हूँ। मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में थ्योरी नहीं दे रही हूँ क्योंकि आगे के वीडियोस पे सब कुछ डिटेल्स में आपको सिखाया जाएगा, इसका अलग से डिटेल में थ्योरी भी मिलेगा। नेक्स्ट प्रोसेस में आपको आईलाइनर, मस्कारा, काजल यूज़ करना होता है आईज पे, आई मेकअप के डिमांड के हिसाब से। नेक्स्ट है आई लैश। आई लैश बहुत ही अच्छा एक रोल प्ले करता है आई मेकअप के ऊपर। नेक्स्ट प्रोसेस है लिपस्टिक और यहाँ पे टोटल आपके 19 स्टेप कंप्लीट हो गए, मेकअप ऑल डन हो गया है और लास्ट फिनिशिंग है 20 नंबर जो है मेकअप फिक्सर। मेकअप जो सेटिंग स्प्रे होता है और मेकअप फिक्सर होता है, दोनों ऑलमोस्ट अलग एक चीज़ होती है। आ, क्या डिफरेंस होते हैं वो आगे जाके मैं बताऊंगी, बट फ़िलहाल जो आपका मेकअप लुक है, मतलब फाइनल कंप्लीट मेकअप लुक है, उसको एकदम से सील कर देना, इंटैक्ट कर देना ताकि मेकअप इधर से उधर ना हो।
और जो भी मेकअप आप कर रहे हैं, वो लॉन्ग लास्टिंग हो और पूरा दिन स्टे करे जितना टाइम तक आप उसे स्टे करवाना चाहते हो। तो इस हिसाब से मेकअप फिक्सर का काम होता है। तो ये रहा आज का टोटल मेकअप का step by step theory knowledge. आप इसको नोट करके रख सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।